हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्णा। आज का हमारा विषय है मित्र गुरु की मीन राशि पर मंगल का गोचर। एक महीने से ज़्यादा समय तक यह स्थिति बनेगी क्योंकि मंगल मित्र राशि पर गोचर करेगा, इसलिए आठ राशि वालों को मिलेगा विशेष लाभ, होगा शादी का रिश्ता पक्का, अचानक शादी का रिश्ता आएगा। और ऐसी कौन सी राशियां हैं इनमें से जो प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो रिश्ते की बात कर सकते हैं, या रिश्ते की बात करते हैं तो बहुत अच्छा योग बनेगा। इसके अलावा अन्य जो राशियां हैं उनको आमदनी के मामले में लाभ मिल सकता है। ऐसी कौन सी राशियां हैं तो सभी बारह राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। तो आज का यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है सभी राशियों के लिए, और यह मंगल मित्र गुरु की राशि पर गोचर करेगा तो सभी राशि वालों को देगा लाभ। तो यह स्थिति कब से बनने वाली है? यह स्थिति बनने वाली है सत्रह मई 2022 से। सत्रह मई 2022 से लेकर 26 जून 2022 तक यह स्थिति चलेगी। तो एक महीने से ज़्यादा समय तक मंगल मित्र गुरु की मीन राशि पर गोचर करेगा। अब इससे हर एक राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, सबसे पहले जानेंगे मेष राशि के बारे में। यदि आपकी जन्म राशि मेष राशि है, क्योंकि यहाँ पर जन्म राशि की बात हो रही है, इसे चंद्र राशि भी कहते हैं। तो राशि का सीधा संबंध किससे है? आपकी जन्म राशि से, अर्थात आपकी कुंडली में चंद्रमा जिस अंक पर लिखा हुआ है वही आपकी जन्म राशि या चंद्र राशि कहलाती है। तो मेष राशि की बात करेंगे सबसे पहले। आपकी राशि से यह मंगल, क्योंकि चंद्र कुंडली के आधार पर गोचर बताया जा रहा है, तो आपकी राशि से अर्थात चंद्र कुंडली को देखें तो मंगल का गोचर बारहवें भाव में होगा। बारहवां मंगल शुभ नहीं होता है, लेकिन मेष राशि वालों के लिए यह काफ़ी अच्छा रहेगा शादी के मामले में। शादी के रिश्ते का योग बनेगा और रिश्ता पक्का होने का योग भी इस समय में बन सकता है, इसलिए ध्यान देंगे तो लाभ मिलेगा। और इसके साथ ही अचानक शादी का रिश्ता भी आएगा इसी समय में, तो इस बात पर भी आप ध्यान देवें कि रिश्ता आएगा और आप ध्यान नहीं देंगे तो फिर समस्या वाली बात है। तो मेष राशि वालों के लिए समय अच्छा है विवाह के मामले में। विदेश यात्रा का योग भी बन सकता है इस समय में, धार्मिक यात्रा भी हो सकती है। थोड़ा सा खर्च भी अधिक रहेगा। आंखों पर थोड़ा सा ध्यान लगाएं इस समय में। लेन देन में थोड़ी सावधानी रखें और मित्रों से दूरी बनाए रखें, और बुरे मित्र हैं तो उनसे विशेष दूरी बनाए रखें, व्यसन से बचें।
गलत खान पान बिल्कुल ना करें इस महीने में। तो मंगल वैसे मीन राशि पर है तो ऐसी कोई भी स्थिति नहीं बनती है जिससे मेष राशि वालों को नुकसान हो। अब अगली स्थिति वृषभ राशि की बात करेंगे। आपकी राशि से ग्यारहवा मंगल रहेगा। ग्यारहवा मंगल अर्थात शुभ मंगल कहलाता है, इसलिए धन संपत्ति की प्राप्ति होगी इस समय में। जमीन जायदाद से संबंधित लाभ मिल सकता है, खरीदारी का योग भी बन सकता है जमीन जायदाद। विजय, जहां भी जाएंगे आपकी विजय होगी, सफलता मिलेगी, आरोग्यता, रोगों में कमी होगी, रोग रहेंगे नहीं। सुख की प्राप्ति होगी इस समय में, सुख की प्राप्ति होगी, सुख के साधन बढ़ेंगे, आमदनी बहुत अच्छी रहेगी, चाहे आप व्यापारी हैं चाहे नौकरी में हैं, आमदनी अच्छी रहेगी। दाम्पत्य जीवन भी अच्छा चलेगा, वैवाहिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, शादीशुदा हैं तो दाम्पत्य जीवन भी अच्छा चलेगा। अब सबसे महत्वपूर्ण बात वृषभ राशि वालों के लिए, धनी परिवार से रिश्ता आ सकता है। तो रिश्ता अच्छे स्थान से, अच्छे परिवार से आ सकता है। इस समय में ध्यान देंगे तो लाभ मिलेगा। पति से लाभ मिल सकता है। यदि कोई महिला है वृषभ राशि की तो पति से लाभ मिल सकता है, कोई पुरुष है तो पत्नी से इस समय में लाभ मिल सकता है या पत्नी को लाभ मिल सकता है। उनके कामकाज भी अच्छे रहेंगे। प्रेम और विवाह रिश्ते की बात कर सकते हैं इस समय में। तो वृषभ राशि वालों के लिए यह समय भी काफ़ी अच्छा है। प्रेम विवाह के मामले में यह समय काफ़ी अच्छा रहेगा। तो यहाँ मैं आठ राशियों की बात कर रहा हूँ, मुझे तो ऐसा लगता है लगभग नौ या दस राशियों के लिए यह मंगल शुभ रहेगा वैवाहिक मामलों में। तीसरी राशि है मिथुन राशि। आपकी राशि से मंगल दसवां रहेगा। दसवां मंगल शुभ मंगल की श्रेणी में आता है और मीन राशि पर है, गुरु की मित्र राशि पर है। तो व्यापार नौकरी दोनों में लाभ वाली स्थिति है। चाहे आप व्यापारी हैं चाहे नौकरी में हैं, लाभ वाली स्थिति रहेगी। नई नौकरी मिल सकती है, पद की प्राप्ति हो सकती है। पिता को भी लाभ मिलेगा इस समय में, तो पिता की आमदनी में भी वृद्धि होगी इस समय में। सम्मान की प्राप्ति होगी आपको। भूमि, मकान, वाहन का योग बन सकता है। भूमि खरीदना, मकान खरीदना, वाहन खरीदना। माँ माँ के स्वास्थ्य पर थोड़ा सा ध्यान अवश्य लगावें, हालांकि समस्या वाली बात नहीं है। विवाह का विचार बनेगा इस समय में। तो मिथुन राशि वालों के लिए समय काफ़ी अच्छा है, विवाह का विचार बनेगा। यदि माता पिता ध्यान देंगे तो यहाँ अचानक रिश्ता पक्का होने के योग भी अवश्य बनेंगे। तो मिथुन राशि वालों के लिए वैवाहिक मामलों में यह समय अच्छा है, मंगल अच्छा है।
रोग भी समाप्त होंगे, पुराने कोई रोग है तो वे भी समाप्त होंगे और पुराना बकाया लाभ भी इसमें मिल सकता है। किसी से पैसा मांगते हैं तो इस समय में प्रयास करेंगे तो वह पैसा आपके पास आ जाएगा, आपको लाभ मिलेगा। संतान, शिक्षा, इन सभी पे भी कोई विशेष समस्या वाली बात नहीं है, लाभ मिलेगा। अब बात करेंगे कर्क राशि के बारे में। यदि आपकी जन्म राशि कर्क राशि है तो आपकी राशि से मंगल नवम स्थान पर रहेगा, गोचर करेगा। यह स्थिति मध्यम स्थिति कहलाती है, लेकिन लाभ भी देती है। जैसे धर्म में रुचि रहती है, सामाजिक कार्यों में जैसे विवाह में आना जाना, इस प्रकार की स्थिति बन सकती है। शिक्षा में लाभ मिलेगा या उच्च शिक्षा और आगे पढ़ाई करना चाहते हैं तो यह एक महीना यहाँ विचार कर सकते हैं, लाभ मिलेगा। धार्मिक खर्च भी हो सकता है और धार्मिक यात्रा भी कर्क राशि वालों के लिए हो सकती है। नौकरी, व्यापार दोनों में ठीक स्थिति रहेगी, कोई समस्या वाली बात नहीं। सम्मान की प्राप्ति होगी, संतान से भी लाभ मिलेगा और संतान को भी लाभ मिलेगा। आपके पराक्रम की वृद्धि होगी, परिश्रम थोड़ा सा अधिक रहेगा इस समय में, लेकिन समय अच्छा है। अब बात करते हैं रिश्ते की, तो कर्क राशि वालों के लिए यह समय अच्छा है, पसंद का रिश्ता आ सकता है। आपके पास ऐसा रिश्ता आ सकता है और वह रिश्ता आपको पहले से ही पसंद है, ऐसी स्थिति भी बन सकती है, या वह रिश्ता आपको पसंद आ जाएगा, ऐसी स्थिति बन सकती है। ध्यान देंगे तो रिश्ता पक्का भी हो जाएगा, कोई समस्या वाली बात नहीं है। वैसे भी गुरु भी गोचर कर रहा है मीन राशि पर, कर्क राशि पर गुरु की पूर्ण दृष्टि है, तो कर्क राशि वालों के लिए तो समय अच्छा चल ही रहा है। अब बात करेंगे सिंह राशि के बारे में। यदि आपकी जन्म राशि सिंह राशि है तो आपकी राशि से यह मंगल आठवां पड़ेगा। आठवां मंगल वैसे तो अशुभ होता है, लेकिन मीन राशि पर गोचर करेगा तो ऐसी स्थिति अच्छी होती है, बुरी नहीं होती है। अगर जन्म पत्रिका में हमने बहुत सी जन्म पत्रियाँ देखी है, यहाँ पर मंगल के साथ शुक्र या गुरु का योग जैसे बन रहा है, ऐसा योग जन्म पत्रिका में लग्न कुंडली में भी बन जाए, सिंह लग्न की कुंडली हो आठवें भाव में, तो व्यक्ति नृप तुल्य होता है, राजा के तुल्य भी होता है, क्योंकि मंगल, शुक्र, गुरु इनकी दृष्टि धन भाव पर भी होती है। तो यह स्थिति समझनी भी बहुत ज़रूरी है। तो मंगल जो है सिंह राशि वाले वाले जितने भी जातक हैं उनको क्या लाभ दे सकता है, क्या सावधानी रखनी है जाने। शरीर पर थोड़ा सा ध्यान लगावें, खान पान पर ध्यान इस समय में लगावें। धन का लाभ अवश्य होगा, चाहे आप नौकरी में हैं चाहे व्यापार में। माँ के स्वास्थ्य पर भी थोड़ा सा ध्यान इस समय में अवश्य देवें, हालांकि कोई समस्या वाली बात नहीं है।
यदि आपको पहले से ही पेट की समस्या है या खान पान पर ध्यान नहीं देते हैं तो इस समय में थोड़ा सा ध्यान देवें, लेन देन में थोड़ी सावधानी रखें। स्वभाव में तेजी रह सकती है, वाणी में तेजी रह सकती है, लेकिन अचानक धन लाभ का योग सिंह राशि वालों के लिए यहाँ पर बनेगा। भाई बहनों से सामान्य रिश्ता रहेगा और पैतृक संपत्ति का कुछ लाभ यहाँ पर आपको मिल सकता है। तो यहाँ पर मंगल कुछ लाभ भी देगा और कुछ सावधानियां भी रखनी है। अब कन्या राशि की बात करेंगे। यदि आपकी जन्म राशि कन्या राशि है तो आपकी राशि से यह मंगल सातवां पड़ेगा। मंगल के साथ शुक्र भी है, गुरु भी है। विशेषकर गुरु तो रहेगा ही, लेकिन शुक्र भी 22 मई तक तो रहेगा। 17 मई से 22 मई शुक्र भी मंगल के साथ रहेगा। तो यहाँ पर मध्यम होते हुए भी कन्या राशि वालों के लिए यह मंगल अच्छा रहेगा। अचानक शादी का रिश्ता आएगा। इसके अलावा शादी के रिश्ते की बात भी कहीं करेंगे तो अचानक रिश्ता पक्का हो जाएगा। भौतिक समस्त प्रकार के लाभ आपको मिलेंगे। जितनी भी सुख की सुविधाएं हैं आपको मिलेगी। वाणी में थोड़ी तेजी रहेगी। नौकरी का योग भी इस समय में अवश्य बनेगा। यात्रा में थोड़ी सावधानी रखें इस समय में। अगर आपकी उम्र कम है, बच्चे हैं, तो आपकी कन्या राशि है तो थोड़ा स्वास्थ्य पर ध्यान अवश्य लगावें। पार्टनरशिप भी ठीक रहेगी, कोई समस्या वाली बात नहीं। दूर यात्रा का योग बन सकता है, विदेश यात्रा का योग बन सकता है। पत्नी को थोड़ा सा स्वास्थ्य में नरमी रह सकती है, इस बात पर ध्यान देवें। हालांकि विशेष छोटे-छोटे रोग हो सकते हैं, कोई बड़ी समस्या नहीं है। और यदि कोई महिला है कन्या राशि की तो पति का स्वास्थ्य थोड़ा सा नरम रह सकता है इस समय में। और थोड़ा सा अपने शौक पर भी नियंत्रण रखें, अनावश्यक खर्च ना करें। अब बात करेंगे तुला राशि के बारे में। तुला राशि से यह मंगल छठा पड़ेगा, शुभ रहेगा, अचानक शादी का रिश्ता आएगा। तो तुला राशि वालों के लिए भी मंगल अच्छा है। प्रेम विवाह में थोड़ी सी सावधानी अवश्य रखें, या किसी से प्रेम प्रसंग चल रहा है तो वहाँ पर भी सावधानी रखें, अन्यथा फिर प्रेम प्रसंग जो है ब्रेकअप हो सकता है। थोड़ी सावधानी अवश्य रखें। या थोड़ा सा मनमुटाव हो सकता है, हालांकि बड़ी कोई स्थिति ऐसी बन नहीं रही है, फिर भी सावधानी अवश्य रखें। धन का लाभ अवश्य होगा, चाहे आप नौकरी में हैं चाहे व्यापार में हैं। शत्रु समाप्त होंगे, शत्रु दूर रहेंगे आपसे। कोर्ट कचहरी के मुकदमे कोई हैं तो वहाँ पर भी आपको लाभ मिलेगा। रोग में भी कमी होगी यदि तुला राशि खान पान पर थोड़ा सा ध्यान अवश्य देवें। अधिक खान पान ठीक नहीं रहेगा, घर का भोजन करें, बाहर का भोजन ना करें। दाम्पत्य जीवन ठीक ठीक रहेगा, कोई समस्या वाली बात नहीं है। अचानक यात्रा का योग बनेगा। तुला राशि वालों के लिए समय अच्छा है, अचानक यात्रा का योग बन सकता है। अचानक खर्च भी अधिक हो सकता है।
पत्नी के स्वास्थ्य पर थोड़ा सा ध्यान देवें, या महिला है कोई तुला राशि की तो पति के स्वास्थ्य पर थोड़ा सा ध्यान अवश्य देवें। अब बात करेंगे वृश्चिक राशि के बारे में। आपकी राशि से यह मंगल पांचवा पड़ेगा। पांचवा मंगल जो है मध्यम कहलाता है। अचानक धन लाभ होगा, चाहे व्यापारी हैं चाहे नौकरी में है, अचानक कहीं न कहीं से लाभ मिलेगा या रिश्तेदारों से या अन्य प्रकार से लाभ मिल सकता है। शरीर उत्तम रहेगा, कोई समस्या वाली बात नहीं। खर्च पर थोड़ा सा ध्यान देवें। थोड़ा स्वभाव शौकीन रहेगा इस समय में। यात्रा का योग बनेगा, थोड़ा सा गुस्सा भी रहेगा। शिक्षा में भी शुभ है, संतान को भी लाभ मिलेगा या संतान से भी लाभ मिलेगा। वाहन चलाते समय थोड़ी सी सावधानी अवश्य रखें। यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो रिश्ते की बात परिवार में अवश्य करें, तो यहाँ पर रिश्ता पक्का हो जाएगा। और इस समय में आपका मैनेजमेंट भी बहुत अच्छा रहेगा। जो भी काम करेंगे उसमें आपकी व्यवस्था अच्छी रहेगी, कामकाज अच्छा रहेगा। अब बात करेंगे धनु राशि के बारे में। आपकी राशि से यह मंगल चौथा पड़ेगा। चौथा मंगल अशुभ होता है लेकिन शुभ फल देगा, क्योंकि मंगल की स्थिति यहाँ पर मीन राशि पर है, साथ में गुरु भी है और कुछ समय के लिए शुक्र भी साथ में है, तो योग अच्छा है। घर से दूरी बन सकती है, कहीं दूर जाने का योग बन सकता है, दूर रहने का योग बन सकता है। भूमि, मकान, वाहन खरीदने का योग बन सकता है धनु राशि वालों के लिए। और अन्य भौतिक जितने भी सामान होते हैं घर में, जितने भी सुख के साधन हैं, खरीदने का योग बन सकता है। सुख के साधनों पर खर्च हो सकता है। नौकरी बिल्कुल ना छोड़ें इस समय में। नौकरी अच्छी चल रही है तो कोई समस्या वाली बात नहीं है, आमदनी अच्छी रहेगी, चाहे आप व्यापारी हैं चाहे नौकरी में हैं। अचानक शादी का रिश्ता आएगा तो धनु राशि वालों के लिए मंगल अच्छा रहेगा। अचानक शादी का रिश्ता आएगा और रिश्ता पक्का होने के योग भी पूरे बन रहे हैं। विवाह का विचार भी बनेगा। धनु राशि वाले जितने भी लड़के हैं लड़कियां हैं, उनका विचार भी इस समय में बनेगा विवाह का। तो माता पिता भी ध्यान देंगे तो वे भी, संतान भी ध्यान देगी और फिर स्थिति ठीक रहेगी। शादी के रिश्ते से संबंधित बातचीत इस समय में कर सकते हैं। कहीं से रिश्ता आता है तब भी, और आप भी आगे बढ़कर कहीं बातचीत करते हैं तब भी अचानक लाभ मिलेगा, तो रिश्ता पक्का हो जाएगा। थोड़ी सी चिंता इस समय में अवश्य रहेगी, मानसिक चिंता रहेगी, लेकिन व्यर्थ की चिंता रहेगी, कोई समस्या वाली बात नहीं है। ज़्यादा विचार करना ठीक नहीं है। ज़मीन जायदाद से संबंधित पुराने कोई मामले हैं तो वे भी इस समय में सुलझ सकते हैं। इस वीडियो में मैं अंत में चार लग्न कुंडलियों के बारे में भी जानकारी दूंगा। अगर आपकी राशि पर ऐसा योग नहीं बन रहा है, अचानक रिश्ता नहीं बन रहा है, तो आप चार लग्नों को भी जान सकते हैं। चार ऐसे कौन से लग्न हैं उनको भी लाभ मिलेगा, यह भी इसी वीडियो में बताया जाएगा। और अभी तक इस वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो एक बार लाइक अवश्य करें और सब्सक्राइब का बटन है नीचे लाल, उसे सब्सक्राइब भी अवश्य करें ताकि आने वाले समय में सभी जानकारियाँ आपको समय पर मिल जाएगी। अब बात करेंगे मकर राशि के बारे में। आपकी जन्म राशि मकर राशि है। यहाँ पर सूर्य राशि नहीं देखनी है, चंद्र राशि देखनी है। हमारे भारतवर्ष में जितनी भी जन्मपत्रियाँ बनती है उसमें आपका जो नाम है, जन्म नाम, वह चंद्र राशि के आधार पर रखा जाता है। तो एक तो आप राशि पढ़ते हैं महीने से महीने तक, इतनी तारीख से इतनी तारीख तक, जैसे 21 दिसंबर से लेकर 21 जनवरी तक मकर राशि, फिर आगे कुंभ राशि, फिर मीन राशि, तो वो राशियाँ आपको नहीं देखनी है। आपको अपनी जन्म कुंडली खोलकर राशि देखनी है कि चंद्रमा किस राशि पर है। तो यदि आपकी मकर राशि है तो तीसरा मंगल रहेगा, धन का लाभ होगा, खरीदारी का योग बनेगा, नौकरी का योग बनेगा, रोगों में कमी होगी, शत्रु दूर रहेंगे और अपने प्रयासों से, अपनी मेहनत से आप इस समय में अच्छा धन अर्जित करेंगे। कार्य कुशलता रहेगी, जो भी काम करेंगे उसमें कुशलता रहेगी, भाई बहनों से भी ठीक रहेगा। और 17 मई से लेकर 22 मई के बीच में, 17 मई से 22 मई के बीच में विवाह के मामले में शुभ स्थिति रहेगी। विशेषकर प्रेम विवाह में भी शुभ है यह स्थिति। तो यहाँ पर 17 से 22 मई के बीच में प्रयास करते हैं तो और ज़्यादा लाभ वाली स्थिति रहती है वैवाहिक मामलों में। किसी को पसंद करते हैं तब भी परिवार में बातचीत करें इस समय में। रिश्ते की बात, अन्य भी रिश्ते की बात आप करें इस समय में। 17 से 22 मई के बीच में मकर राशि वालों के लिए काफ़ी समय अच्छा है। अब कुंभ राशि के बारे में बात करेंगे। यदि आपकी जन्म राशि कुंभ राशि है तो आपकी राशि से यह मंगल दूसरा रहेगा, मध्यम रहेगा। मंगल यदि आपकी राशि से दूसरा है तो आपकी जो धन कुटुंब वाणी स्थान है आपका, वहाँ पर मंगल की स्थिति रहेगी। हालांकि गुरु साथ में है, फिर भी थोड़ी सी वाणी में तेजी रहेगी, कुछ तेजी वाणी में रहेगी। जमा पूंजी में वृद्धि अवश्य होगी, धन का लाभ विशेष होगा, चाहे आप नौकरी में हैं चाहे व्यापार में हैं। नई नौकरी या व्यापार में अचानक लाभ, धन जमा पूंजी बढ़ सकती है। नई नौकरी के योग भी बन सकते हैं। नौकरी में शुभ स्थिति है, सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं या कोई एग्जाम दिया है तो यहाँ पर उनको भी लाभ मिल सकता है। पदोन्नति भी हो सकती है, पद बढ़ सकता है, सम्मान मिल सकता है। भाई बहनों से थोड़ी सी सावधानी रखें वाणी में, तो कम बोलेंगे भाई बहनों से या हिसाब से बातचीत करेंगे तो ठीक रहेगा। उन्नति का योग है, इस समय में मेहनत करेंगे तो और ज़्यादा सफलता मिलेगी। समय अच्छा है, उस समय में प्रयास करते हैं तो लाभ और अधिक मिलता है। तो कुंभ राशि वालों के लिए समय अच्छा है, अचानक लाभ का योग भी बनेगा इस समय में और पारिवारिक कार्यों में भी व्यस्त रहेंगे इस समय में। कामकाज के अलावा पारिवारिक कार्यों में भी व्यस्त रहेंगे। अब मीन राशि, अंतिम राशि मीन राशि की बात करेंगे। आपकी राशि पर ही मंगल का गोचर रहेगा।
ऐसी स्थिति में यह मध्यम होकर भी शुभ रहेगा। अचानक शादी का रिश्ता आएगा, रिश्ता पक्का होने के पूरे योग हैं। एक महीने से थोड़ा ज़्यादा समय है, इसका अधिक से अधिक लाभ उठाएँ। विवाह योग भी है, शादी होने के योग भी बनेंगे इस समय में। ऐसा भी हो सकता है अचानक शादी भी हो जाए। रिश्ते की बात भी कर सकते हैं इस समय में। अगर आगे से रिश्ता आता है तब भी ठीक है, और आप भी आगे बढ़कर कहीं रिश्ते की बात करते हैं तो अचानक रिश्ता पक्का हो जाएगा। अचानक भाग्य की भी वृद्धि होगी, तो भाग्य के लिए भी अच्छा है। हर प्रकार से लाभ है, अचानक लाभ के योग हैं। नौकरी में सफलता मिलेगी, व्यापार में भी धन का लाभ होगा। वाणी में तेजी रहेगी, थोड़ी सी ध्यान देवें। एक बात और समझ लें कि कुंडली में कुछ ऐसे योग होते हैं जो वैवाहिक भाव को पीड़ा देते हैं। कुछ ऐसे योग जिससे विवाह में देरी होती है, विवाह नहीं हो पाता है, तो वे योग अगर कुंडली में बन रहे हैं तो ये गोचर के ग्रह भी कुछ नहीं कर पाते हैं। हालांकि थोड़ा सपोर्ट जरूर करते हैं, लेकिन कुंडली में अशुभ योग पड़े हुए हैं तो फिर जो मैं बता रहा हूँ अचानक लाभ मिलेगा, यह स्थिति उतनी अच्छी नहीं होती है। और उसके समाधान ज्योतिषी को कुंडली दिखाकर उसके समाधान भी अवश्य करवाने चाहिए। कुंडली में सप्तम भाव पीड़ित हो, सप्तम भाव में पाप ग्रह हो, सप्तम भाव का स्वामी अस्त हो या पीड़ित हो, तो विवाह हमने देखा है चालीस चालीस साल की आयु तक नहीं हो पाता है। ये जो योग बता रहे हैं यह योग तो हर वर्ष बनते रहते हैं, लेकिन इन योगों में भी व्यक्ति अगर अपने कामकाज में व्यस्त रहेगा, ध्यान नहीं देगा, तो फिर वहाँ पर काम नहीं बन पाता है। तो योग तो हम बताते हैं हर राशि के लिए, लेकिन उनको अपनी जन्मपत्री भी देखनी चाहिए कि जन्मपत्री में अगर अशुभ योग हैं तो विवाह नहीं हो पाता है और रिश्ते भी नहीं आते हैं। इस स्थिति को समझना भी बहुत ज़रूरी है। और कामकाज में भी उतना लाभ नहीं मिल पाता है यदि दशाएं खराब चल रही है। तो मीन राशि की बात कर रहे थे, नौकरी में सफलता मिलेगी, व्यापार में भी धन का लाभ मिलेगा, व्यापारी हैं, वाणी में तेजी रहेगी, खान पान पर थोड़ा सा ध्यान अवश्य लगावें। बुरे लोगों से दूरी रखें, जो बुरे लोग हैं या बुरे मित्र हैं उनसे दूरी रखें। दाम्पत्य जीवन उत्तम रहेगा, शिक्षा भी उत्तम रहेगी और धार्मिक रुचि भी रहेगी इस समय में। तो मीन राशि वालों के लिए भी यह काफ़ी अच्छा। तो आठ राशियों से भी अधिक राशियों को मिलेगा वैवाहिक लाभ और लगभग सभी राशियों को मंगल देगा लाभ, क्योंकि मीन राशि पर मंगल का गोचर है। अब यदि आपकी राशि पर मैंने नहीं बताया है कि अचानक योग वाली स्थिति नहीं बताई है, तो आप यह देखें कि कहीं आपकी जो लग्न कुंडली है डी वन चार्ट, चार ऐसे लग्न हैं उनको भी मिलेगा इस समय में लाभ। सबसे पहले मेष लग्न, यदि आपकी मेष लग्न की कुंडली है, दूसरी स्थिति कन्या लग्न, तीसरा धनु लग्न और चौथा मीन लग्न। तो मेष लग्न, कन्या लग्न, धनु लग्न और मीन लग्न, अगर ये चार लग्न हैं, इन चार लग्न वालों को मिलेगा लाभ। तो इनमें से एक लग्न आपका भी होगा, मेष लग्न, कन्या लग्न हो सकता है या धनु लग्न हो सकता है या मीन लग्न की कुंडली हो सकती है। तो इन लग्न वालों को भी मिलेगा इस समय में मीन के मंगल का लाभ। अचानक आएगा रिश्ता और रिश्ता होगा पक्का। और यह जानकारी अच्छी लगी हो तो अधिक से अधिक शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।